Hello friends, welcome you to Iran study channel Ab Padhega India में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Platform vol 2 का मॉडल टेस्ट पेपर 3 जो कि Hindi का है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर हमारा वीडियो आपको पसंद है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है, निम्नलिखित में से देवनागरी लिपि की कौन सी विशेषता नहीं है। यहाँ ध्यान रखिएगा, पूछ रहा है विशेषता नहीं है पूछ रहा है। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में क्या कह रहा है, एक ध्वनि के लिए प्रायः एक ही चिन्ह है। ये देवनागरी लिपि की एक, यह एक विशेषता है कि वहाँ एक ध्वनि के लिए प्रायः एक ही चिन्ह है। देखिए ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कुछ वर्णों का उच्चारण नहीं होना, तो ये, ये सही नहीं है। तो आपसे पूछ भी रहा है कि कौन सी विशेषता नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और नेक्स्ट भी देख लीजिए विशेषता क्या क्या है, जैसा उच्चारण वैसा लिखना, सही बात है, जैसा उच्चारण होता है वैसे ही लिखते हैं देवनागरी लिपि में। डी ऑप्शन कह रहा है स्वर व्यंजन का वैज्ञानिक वर्गीकरण, तो जी हाँ, देवनागरी लिपि में स्वर और व्यंजन का वैज्ञानिक वर्गीकरण किया गया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, भारत देश में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो ये हम सभी जानते हैं कि भारत देश में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा Hindi है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं थर्ड, मानक Hindi से क्या तात्पर्य है? मानक Hindi से तात्पर्य है कि साहित्यिक पुस्तकों की भाषा मानक Hindi है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या क्या है? तो आठवीं अनुसूची में संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त 12 प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख है। इस अनुसूची में आरंभ में 14 भाषाएं थी, बाद में सिंधी और को तत्पश्चात कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को जोड़ा गया था। उसके बाद ये 18 हो गई थी। उसके बाद बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को 92 संशोधन में शामिल किया गया था। इस प्रकार इस अनुसूची में टोटल कितनी भाषाएं हो गई? 22 हो गई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पढ़ाई में। तो इस कौन सा होगा answer? Option number D is the right answer. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6, छ, त्र और ज्ञ की गणना स्वतंत्र वर्णों में नहीं होती है क्योंकि, ये संयुक्त वर्ण है। तो इसका देखिए ऑप्शन नंबर सी कह रहा है ये संयुक्त वर्ण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, option number sorry seven number. देखिए कंठ ध्वनि व्यंजन कौन सी है? तो कंठ से बोलने वाले क ख ग घ को हम कंठ से बोलते हैं। क ख ग घ को बोलने के लिए हमें कंठ का प्रयोग करते हैं, तो ये कंठ ध्वनि कहलाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए प फ ब भ म है, ये ओष्ठ है, इसको प, प फ ब बोलने में आपके होठ का यूज होता है, तो इसे हम ओष्ठ ध्वनि कहते हैं, ठीक है। य र ल व के लिए अंतस्थ एवं ट ठ ड ढ का जो है ऑप्शन नंबर डी कह रहा है उसके लिए मूर्धन्य ध्वनि इसको कहते हैं, मूर्धन्य का उपयोग होता है। तो इसका सही सेवन का सही क ख कंठ ध्वनि पूछा गया है, तो क ख ग घ को हम कंठ ध्वनियां कहते हैं। अब देखिए next question, question number eight, किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है? तो देखिए अब हम सारे संधि विच्छेद देखते हैं। पर्य जोड़ आवरण, सॉरी ये तो नाइन नंबर क्वेश्चन है। एट का ऑप्शन नंबर ए है प्र जोड़ उड़ पौढ़, तो इसका ये सही है। बी देखिए नी जोड़ उन न्यू, नहीं ये गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइन, पर्यावरण किन शब्दों के योग से बना है? तो पर्यावरण का संधि विच्छेद कीजिएगा तो क्या होगा, परिजोड़ आवरण, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेन नंबर, पूर्वाग्रह का संधि विच्छेद क्या है? तो पूर्वाग्रह का संधि विच्छेद होता है पूर्व जोड़ आग्रह, तो option number C is the right answer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, प्रागैतिहासिक किस उपसर्ग से बना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रग से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग होता है? तो अलंकार में उपसर्ग प्रयोग होता है वो है अलम, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। संकल्प, नेक्स्ट क्वेश्चन है संकल्प शब्द में उपसर्ग बताइए। तो संकल्प शब्द में उपसर्ग हो जाएगा सम, तो option number B is the right answer. Next question fourteen देखिए, अत्याचार शब्द में उपसर्ग है, तो अत्याचार शब्द में उपसर्ग है अति। उपसर्ग क्या होता है? उपसर्ग जो शब्द के आगे में जुड़ के शब्द का भाव बदल देता है उसे ही हम उपसर्ग कहते हैं। तो फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखिए फिफ्टीन, अनहद शब्द में कौन सा शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो देखिए अनहद शब्द में उपसर्ग अन उपसर्ग है, तो इसका सी आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
अब उपसर्ग होता क्या है, आप अभी हमने बताया है उपसर्ग मतलब उप प्लस सर्ग। उप का मतलब होता है समीप, सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना। किसी शब्दों के समीप आकर नया शब्द जब बनता है तो उसे ही हम उपसर्ग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, औद्योगिक का शब्द का मूल शब्द है, तो औद्योगिक उद्योग से बना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उद्योग से औद्योगिक बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवनटीन, किस शब्द में एक प्रत्यय का प्रयोग हो सकता है? देखिए उपसर्ग हमेशा आगे लगता है और प्रत्यय शब्द के लास्ट में लगता है, और दोनों का होता है जो शब्दांश शब्दों के प्रारंभ में लगकर उनके अर्थ में कुछ विशेषता लाते हैं उसे उपसर्ग कहते हैं, या जो शब्दांश शब्दों के अंत में लगकर उसके अर्थ में कुछ विशेषता लाते हैं उसे प्रत्यय कहते हैं। तो हम क्या देख रहे थे, एक प्रत्यय का प्रयोग किस शब्द में एक प्रत्यय का प्रयोग नहीं हो सकता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए ऑप्शन नंबर सी कला, कला में हम एक प्रत्यय का प्रयोग नहीं कर सकते। अर्थ से आपका हो जाएगा आर्थिक, नीति से नैतिक, अध्यात्म से आध्यात्मिक, कला से कलात्मक नहीं हो सकता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन, वे शब्द जो धातु या शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं उन्हें क्या कहलाते हैं? तो वो क्या कहलाते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। अभी हमने डिस्कस किया इसे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एटीन का ऑप्शन नंबर डी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइनटीन, किस शब्द में ल प्रत्यय रूप प्रत्यय रूप में नहीं लाया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Bimal. Next question देखते हैं, संकर शब्द किसे कहते हैं? तो संकर शब्द दो शब्दों के शब्द, दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना शब्द को हम संकर शब्द कहते हैं। तो जैसे देखिए कि आपका हो जाएगा लेटर बॉक्स, तो टिकट घर, तो टिकट आपका इंग्लिश वर्ड है और घर क्या है, Hindi है। तो दो विभिन्न भिन्न स्रोतों से आए शब्दों के मेल से बने नए शब्द को हम संकर शब्द कहते हैं। तो ये टिकट घर आपका क्या हो जाएगा, संकर शब्द हो जाएगा। देखिए दो भाषाओं के शब्दों के से मिलकर बना है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी वन, निम्न में से तत्सम शब्द है। तत्सम शब्द किसे कहते हैं? तत् देखिए तत्सम, तत् प्लस सम, शब्द का अर्थ है उसके समान अर्थात संस्कृत के समान। तो संस्कृत के जो शब्द हैं जो एज इट इज हम यूज करते हैं तो उसे हम तत्सम कहते हैं। और तद्भव जो होते हैं संस्कृत के वे शब्द जो विकृत होके हमारे आ, Hindi में प्रयोग होते हैं उसे हम तद्भव कहते हैं। तो आपका क्या कह रहा है, निम्न में से तत्सम शब्द हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पृष्ठ।
हम नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में संकर शब्द हैं। अभी हमने डिस्कस किया कि संकर शब्द वैसे शब्द होते हैं जो भिन्न दो अलग अलग स्रोतों से आए शब्द के मेल से बने होते हैं और नए शब्द को हम संकर शब्द कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन है रेल गाड़ी, रेल अंग्रेजी वर्ड है और गाड़ी Hindi है, तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है। तो तत्सम शब्द है भ्रमर। तो ये कोयल, प्यास, दूध, ये हमारे Hindi शब्द हैं और भ्रमर क्या है, संस्कृत से आए हुए हैं। तो वैसे शब्द जो हमने कहा कि संस्कृत के समान अर्थ, उनके समान अर्थात संस्कृत के समान हो तो उसे हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से विदेशी शब्द नहीं है। देखिए यहाँ ध्यान रखिएगा, ये नहीं है पूछ रहा है। तो देखिए चाकू, चाकू विदेशी शब्द है, ये तुर्की है। पपीता पुर्तगाली शब्द है, पुर्तगाली से लिया गया है। गमला पुर्तगाली से लिया गया है। खिड़की ये Hindi का शब्द है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये ये देशज शब्द है, विदेशज नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव, महत्वपूर्ण शब्द है। तो महत्वपूर्ण क्या है आपका, यौगिक है। रचना या बनावट के आधार पर शब्द को हम तीन प्रकार में बांटते हैं, रूढ़, यौगिक, यौगरूढ़। यौगिक शब्द किसे कहते हैं? यौगिक का अर्थ है मेल से बना हुआ, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनता है उसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। तो महत्वपूर्ण क्या है, दो शब्दों से मिलकर बना है तो इसलिए इसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परिपक्व की भाववाचक संज्ञा है। तो परिपक्व का भाववाचक संज्ञा होगा परिपक्वता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा शब्द नहीं है? तो भारत क्या है, संज्ञा कहते किसे हैं? किसी स्थान, जगह, व्यक्ति के नाम के हम संज्ञा कहते हैं। तो भारत क्या है आपका, आपका किसी कंट्री का नेम है, तो ये आपका क्या है, संज्ञा है। गांधी जी क्या है, संज्ञा है। मानव क्या है, संज्ञा है। दिखाई क्या है, ये आपका संज्ञा नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं, करुणा शब्द है। तो करुणा शब्द आपका क्या हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रविशेषण किसे कहते हैं? विशेषण की जो विशेषता बतलाता हो उसे हम प्रविशेषण कहते हैं। तो प्रविशेषण तो गलत हो जाएगा। तो करुणा क्या है, भाववाचक संज्ञा। क्रिया काम को करने वाले से जिसका बोध है उसे हम क्रिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी नाइन, वह गाय चराने जाएगा, इस वाक्य में सर्वनाम है। तो सर्वनाम किसे कहते हैं? जो संज्ञा के बदले में आता हो। तो यहाँ देखिए वह क्या है आपका संज्ञा, किसी व्यक्ति के बदले में वो यूज कर रहे हैं तो वह क्या है आपका सर्वनाम है। और कौन सा सर्वनाम है, ये अन्य पुरुष सर्वनाम है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्वनाम जिसका व्यवहार एक वचन में नहीं होता है, तो जिसने का एक वचन में होता है होता है आपका जो भी होगा, और आप है इसका व्यवहार एक वचन में नहीं होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए थर्टी वन, सर्वनाम जिसका प्रयोग एक वचन एवं बहुवचन दोनों में किया जा सके, तो इसका सही देखिए जो है इसका हम प्रयोग एक वचन में भी और बहुवचन में भी करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी टू, ग्रामीण सामाजिक युवा आदि शब्द हैं, तो ये क्या हो जाएगा आपका विशेषण, विशेषता बतलाता है किसी चीज का, तो ये क्या, उसे क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। ग्राम, वह ग्रामीण है, तो ये क्या हो रहा है, किसी व्यक्ति की विशेषता बतला रहा है कि वह ग्रामीण है या शहरी है, तो सामाजिक युवा ये सारे, तो ये क्या है आपके विशेषण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए थर्टी थ्री, वे बड़ी सुंदर मूर्तियां बनाते थे, वाक्य में प्रविशेषण है। प्रविशेषण हमने बताया कि वे सब जो विशेषण की विशेषता बतलाते हैं उसे प्रविशेषण कहते हैं। तो सुंदर क्या है, आपका विशेषण है, और उसकी विशेषता बतला रहा है कि बड़ी सुंदर है, मतलब सुंदर की विशेषता बड़ी है, तो इस प्रविशेषण इसमें क्या होगा, बड़ी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखिए थर्टी फोर, मनोरंजन शब्द है, तो मनोरंजन क्या है आपका, विशेष विशेषण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखिए थर्टी फाइव, किसान से बना किसानी शब्द है, तो किसान से बना किसानी शब्द क्या है आपका, विशेषण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये सारे तो आप पहचान ही जाते होंगे इजली, ये तो सारे इजी इजी से क्वेश्चंस हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स, पापी कौन सा विशेषण है। अब पापी देखिए किसी चीज किसी का गुण बतला रहा है कि पापी है, धार्मिक है, क्या है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, गुणवाचक विशेषण, इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए थर्टी सेवन, निम्न में से अकर्मक क्रिया बताएं। तो अकर्मक क्रिया कौन से है, अकर्मक क्रिया के साथ कर्म नहीं होता है तथा उसका फल कर्ता पे पड़ता है। जैसे राधा रोती है, यहाँ कर्म का अभाव है तथा रोती क्रिया का फल राधा पे पड़ता है। हंसना, ये भी राम हंसता है, तो यहाँ पे क्या है, कर्म का अभाव है और हंसना क्रिया का फल राम पे पड़ रहा है। तो यहाँ देखिए आपका क्या हो जाएगा, रोना क्या है आपका, अकर्मक क्रिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए जितना भी जोर से चीखे वाक्य में क्रिया है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, अकर्मक क्रिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी नाइन, जहां एक क्रिया के समाप्त होने के तुरंत बाद दूसरी क्रिया पूर्ण क्रिया होने के होने का बोध हो उस वो वहां पहली क्रिया को कहते हैं। तो पहली क्रिया को क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूर्वकालिक क्रिया। जैसे है दिनेश पढ़कर सोया, यहाँ पे दो क्रिया आ रही है, पढ़ा पहले उसके बाद सोया, तो जो पढ़ा है पढ़ना है वो क्या हो जाएगा आपका? पूर्वकालिक क्रिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किस वाक्य में प्रेरणार्थक क्रिया है? तो प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है? प्रेरणार्थक क्रियाएं अकर्मक एवं सकर्मक दोनों क्रियाओं से बनती है। आना जोड़ने से प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया बनती है और बाना जोड़ने से द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया बनता है। जैसे उठना का, उठना आपका क्या हो गया? मूल शब्द हो गया। उठना का क्या हो जाएगा? उठाना, उठवाना। काटना का क्या होगा? काटना या कटवाना। तो देखिए लड़का बहुत पढ़ रहा है, किसान खेत के सूखे पेड़ कटवार चुका है, तो यहाँ कटवा है तो ये क्या हो जाएगा आपका? प्रेरणार्थक क्रिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह धीरे धीरे जा रहा है, वाक्य में रेखांकित पद क्या है? तो जाना क्या है आपका? क्रिया है। और क्रिया की विशेषता क्या बतला रहा है? धीरे धीरे जा रहा है, या तेज जा रहा है या धीरे जा रहा है, क्रिया की विशेषता बतला रहा है। तो उसको क्रिया की विशेषता जो बतलाता है उसे क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं फोर्टी टू, एक पद वाक्यांश या उपवाक्य का संबंध दूसरे पद वाक्यांश या उपवाक्य से जोड़ने वाले अवयव को कहते हैं। तो इसको हम कहते हैं समुच्चय बोधक अवयव कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा? वाहन वाहनारूढ़। तो इसमें आपका अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखिए, को से किस कारक चिन्ह का बोध होता है? तो हम ये सब पढ़े हैं ना, कर्ता ने कर्म को, तो को है वो क्या हो जाएगा? कर्म कारक का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next forty five question देखिए, शब्दों को का कौन सा जोड़ शेष से भिन्न है? तो देखिए सुख दुख, सुख और दुख एक दूसरे के अपोजिट है, सजाया सवारा सेम चीज है, घास फूस कंकड़ पत्थर, तो ये सेम है, तो और सुख दुख क्या है? अपोजिट है, तो इसका यही जोड़ा क्या है? भिन्न है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समास का अर्थ है, समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? संक्षेप होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, ऋण मुक्त समस्त पद का विग्रह है। तो ऋण से मुक्त विग्रह होगा, तो ऋण मुक्त का मतलब होता है क्या? ऋण से मुक्त। तो ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरज नीरज सी कल कान, कांति सी में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ देखिए उपमा दिया जा रहा है, शरीर की उपमा दी जा रही है शरीर को, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उपमा अलंकार। नेक्स्ट देखिए, फूले का सकल माही छाई जनु बरसा ऋतु प्रकट बुलाई में कौन सा अलंकार है? तो इसमें क्या कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ज्यो ज्यो बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल होए, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो देखिए इसका सही आंसर कह रहा है कि जो जो बूढ़े श्याम रंग, जैसे जैसे बूढ़े होते जा रहे हैं, श्याम रंग होते जा रहे हैं, त्यों त्यों उज्जवल होए और उज्जवल होते जा रहे हैं। तो इसमें क्या है आपका? विरोधाभास अलंकार हो गया। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़े न हूजे गुणन बिंदु बरत बढ़ाई पाए कहत धतुरो सो कनक गहनों गढ़ो न जाए, परंतु उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number D. Next question देखिए 52, मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जाता, इस वाक्य में वाच्य होगा। तो इसका इसमें सही आंसर हो जाएगा आपका भाववाच्य। जैसे देखिए क्रिया का वह रूपांतर भाववाच्य कहलाता है जिसमें वाक्य में भाव की प्रधानता का बोध होता है। यह वाच्य अकर्मक क्रिया से बनता है। देखिए कह रहा है मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा है, तो इसका इसमें आपका क्या कह रहा है, भाव प्रकट हो रहा है कि उससे खड़ा नहीं हुआ जा रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, भाव वाच्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 53, वाक्य और उसके भेद से संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? तो आपका देखते हैं, नाश बच्चे नाश्ता करके विद्यालय गए, सरल वाक्य। और आप नेक्स्ट देखिए, जो जो प्रथम आएगा वह पुरस्कार पाएगा, मिश्र वाक्य है। नेता ने भाषण दिया और चला गया, तो ये आपका क्या है, संयुक्त वाक्य है। देखिए डी क्या कह रहा है, लक्ष्मी आई और सोफिया आ गई। यहाँ देखिए हम और संयुक्त वाक्य में क्या होता है, और या से हम जोड़, जो सरल वाक्य को जोड़ते हैं उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। तो देखिए लक्ष्मी आई एक वाक्य हुआ और सोफिया आ गई, तो ये दो सरल वाक्यों के जुड़ के बना है, तो ये क्या हो जाएगा आपका संयुक्त वाक्य होगा। तो यहाँ आपका क्या दिया हुआ है, सरल वाक्य, तो ये आपका गलत जोड़ा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखिए 54, इस पर पश्चिम का प्रभाव है वाक्य में आपका कौन सा कौन वाक्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विधिवाचक। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी फाइव, दाता शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? तो दाता का क्या होता है? दात्री। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हतभागी का स्त्रीलिंग है, तो इसका हतभागी का स्त्रीलिंग क्या होता है? हतभाग्या। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी सेवन, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग रूप है। तो विद्वान का क्या होता है? विदुषी होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी एट, कार्य का बहुवचन रूप है। कार्य का बहुवचन रूप नहीं होता है, कार्य का बहुवचन कार्य ही होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी नाइन, अमूर्त का विलोम शब्द पूछ रहा है। तो अमूर्त का क्या हो जाएगा? मूर्त का अमूर्त बना है, तो इसका विलोम अमूर्त का क्या होगा? मूर्त हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी, अवर शब्द का विलोम है। तो अवर शब्द का होता है विलोम प्रवर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अनुराग का विलोम है, अनुराग का विलोम क्या होता है आपका? विराग होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्षणिक शब्द का विपरीत आपका विलोम शब्द पूछ रहा है, विपरीतार्थक शब्द पूछ रहा है, तो क्षणिक का क्या हो जाएगा आपका? शाश्वत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कौन सा शब्द भिन्न अर्थ और प्रकृति का है? तो देखिए क्या क्या कह रहा है, सनातन, चिरंतन, शाश्वत, अधुनातन। तो ये सारे आपका सेम है, सिर्फ क्या है अलग है, शाश्वत शब्द का अलग है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए सिक्सटी फोर, लक्ष्य का अनेकार्थक शब्द है। तो लक्ष्य का अनेकार्थक हम देखते हैं, सॉरी देखिए सनातन सिक्सटी थ्री का, हम मैंने गलत बोल दिया। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन नंबर देखिए, कौन सा शब्द भिन्न अर्थ और प्रकृति का है? तो सनातन, चित्र, चिरंतन, शाश्वत, ये सारे का एक ही भाव होगा। तो इसका अलग कौन सा है आपका? अधुनातन। तो ये आपका क्या है, उसका अलग विलोम शब्द है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए लक्ष्य का अनेकार्थक शब्द क्या है? तो आप लक्ष्य मतलब निशाना या उद्देश्य, तो इसका आपका एक सेम ही चीज है, तो ये अनेकार्थक शब्द है लक्ष्य का। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी फाइव, सुधा का अनेकार्थक शब्द कौन सा है? मतलब सुधा के और शब्द कौन से हो सकते हैं? तो सुधा का क्या हो जाएगा आपका?
अमृत भी बोल सकते हैं या पानी, पानी ये आपके, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखिए सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो देखिए इसका अन्याय और और अन, तो ये आपका गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखिए, नीचे दिए गए शब्दों में से सरित का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? सरित का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं पूछ रहा है। तो सरित मतलब क्या होता है? तटनी, नद, जयमाला, ये सारे सेम ही है। प्रवाह आपका क्या है? अलग है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सिक्सटी एट देखिए, यह जड़ी बूटी तो आज बड़ी आपका क्या हो जाएगा? दुर्लभ है। इसमें होगा दुर्गम है नहीं, नहीं दुस्तर है, नहीं दुराब है। तो क्या है आपका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखिए, अंतर अनांतर शब्द युग्म का सही अर्थ चुनिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, भेद बाद में। नेक्स्ट देखिए, अनायास का अर्थ है, तो अनायास का अर्थ है क्या है? बिना प्रयास के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी वन, आधुनिक का समानार्थी शब्द क्या है? आधुनिक मतलब नया, नवीन, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी टू, निर्जीव का अर्थ है निर्बाला जीव नहीं, जीवन रहित, जिसमें जीवन नहीं हो उसे हम क्या कहते हैं? निर्जीव कहते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सागर की आग के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है, तो सागर की आग को हम क्या बोलते हैं? वाट बागनी बोलते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी फोर, निस्पृह शब्द का अर्थ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जो प्रेम से रहित हो, ऑप्शन नंबर सी। नौकरी चाहने के लिए लिखा जाएगा, क्या लिखा जाता है? आवेदन पत्र लिखा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, मुहावरे का अर्थ क्या है? हरि भक्ति का मार्ग कठिन होना नहीं, उद्देश्य की प्राप्ति में सफल होना नहीं, ईश्वर भक्ति को छोड़कर व्यापार में लग जाना नहीं, किसी कार्य की उपेक्षा कर दूसरे कार्य में लग जाना, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। लोको नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी सेवन, लोकोक्ति और उसके अभिप्राय का कौन सा जोड़ा गलत है? अब देखिए एक एक करके हम देखते हैं। ओस चाटे प्यास नहीं बुझती, बड़े काम के लिए विशेष प्रयत्न की जरूरत होती है, सही है ये। कड़ाही से गिरा चूल्हे में पड़ा, तो एक आपत्ति से छुटकर दूसरी विपत्ति में पड़ना, ये भी इसका सही मुहावरे लोकोक्ति का अभिप्राय होगा। घी भी खाओ और पगड़ी भी रखो, इतना खर्च करो कि इज्जत बनी रहे, ये सही है। काठ की हांडी बार बार चूल्हे पर नहीं चढ़ती, तो इसका हो, इस लोकोक्ति का अर्थ होता है कपट का फल अच्छा नहीं होता। तो यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, काठ की हांडी बार बार जल जाती है, ये गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट देखिए सेवेंटी एट, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा गलत है? लोहा लेना मतलब सामना करना सही है, रास्ता नापना आपका ये आकलन करना ये गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। रंग रंग जानना मतलब अच्छी तरह से परिचित होना ये भी सही है। शैतान का आ, कान काटना बहुत चतुर होना ये भी सही है। तो गलत कौन सा था? रास्ता नापना, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी नाइन, लोकोक्ति और उनके अर्थ के जोड़े में से कौन सा जोड़ा गलत है? अब देखिए, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, अपना दोष ना मानकर दूसरे पे मरना, सही बात है, सही है इसका आंसर। आँख का अंधा नाम नयन सुख, नाम के प्रतिकूल कार्य करना ये भी सही है। अक्ल बड़ी या भैंस, बल की अपेक्षा बुद्धि अधिक शक्तिशाली होता है, ये भी सही है। आ बैल मुझे मार, बैल को मारना नहीं, आ बैल मुझे मार मतलब मुसीबत को बुलावा देना होता है, तो ये आपका आपका गलत है। तो यही आपसे पूछ रहा है कौन सा जोड़ा गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटी, ढाढ़स बांधना मतलब तसल्ली देना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए नेक्स्ट और सर जो 81 से 100 तक है वो गद्यांश दिए हुए हैं और उसके आंसर करने हैं गद्यांश पढ़ के, तो ये तो आप सब इजीली कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब इसे लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। जीएस ये तो हिंदी का मॉडल टेस्ट पेपर था, Platform vol 2 के सारे जीएस के model test paper one to twenty one आपको हमारे चैनल पे उपलब्ध है। आप हमारे चैनल पे के प्लेलिस्ट में जाके इसे देख सकते हैं। Thanks for watching.